हमने कुछ टाइम पहले आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाई थी, वीडियो ये थी। इस वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था अगर आपका आधार कार्ड नहीं है या आपका आधार कार्ड खो चुका है या फिर आपका आधार कार्ड खराब हो गया है, ऐसे में अगर आपके में आधार कार्ड में मोबाइल नंबर भी रजिस्टर्ड नहीं है तो फिर भी आप अपने आधार कार्ड को घर बैठे मंगा सकते हैं। इसके लिए केवल आपको पचास रुपये का यहाँ पे पेमेंट देना होता है। लेकिन आप लोगों की प्रॉब्लम कुछ अलग ही है। आप लोगों की प्रॉब्लम ये है कि आप लोगों ने वीडियो देखने के बाद जो आधार कार्ड है उसको ऑर्डर भी कर दिया है, सब कुछ हो चुका है, लेकिन कई लोगों की प्रॉब्लम ये है जब वो वहां पे उसका जो स्टेटस चेक करते हैं या तो अंडर प्रोसेसिंग या फिर प्रिंटिंग कुछ ना कुछ यहाँ पे डला हुआ है। तो देखिए मैं आप लोगों को आज बता देता हूँ कि उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा और आपका जो आधार कार्ड है वो आपको कैसे मिलेगा। देखिए कई बार क्या होता है, टेक्निकल इशू की वजह से वहां पे वो चीज लिखी होती है, लेकिन एक्चुअल में आपका जो आधार कार्ड है वहां से प्रिंट भी हो जाता है, वहां से डिस्पैच भी हो जाता है और कभी-कभी तो आप लोगों के घर पे भी पहुंच जाता है। लेकिन कई केस में मैंने देखा है कि वहां पे जो अंडर प्रिंटिंग है, अंडर प्रोसेसिंग है, इस तरीके के एरर वहां पे ज्यादा आ रहे हैं। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए जैसे ही आपके सात से आठ दिन हो जाएं तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपनी जो नज़दीकी पोस्ट ऑफिस है वहां पे आप लोगों को जाना होगा और उन लोगों को बताना होगा, सर ऐसे ऐसे मेरा आधार कार्ड था, मैंने यहाँ पे प्रिंट के लिए भेजा था, मुझे वो अभी तक नहीं मिला है। तो वो क्या करेंगे, वहां पे चेक कर लेंगे, अगर आपका आधार कार्ड वहां पे होगा तो वो वहां पे आपको दे देंगे, और अगर वहां पे उनके पास नहीं आया है तो सेम काम आपको फिर से करना है। दो से तीन दिन के बाद आपको फिर से वहां पे जाना है और आपको पता करना है कि मेरा आधार कार्ड आया है या नहीं आया है। मैंने कई लोगों के साथ में ऐसा देखा है कि वहां पे उनका जो एरर है अंडर प्रोसेसिंग, अंडर प्रिंटिंग या कुछ ना कुछ एरर वहां पे आ रहा है, लेकिन आधार कार्ड घर पे पहुंच रहा है या फिर पोस्ट ऑफिस के पास रखा हुआ है। अगर आपके पास मैसेज आ रहा है यूआईडीएआई की तरफ से कि आपका वहां से डिस्पैच हो रहा है या आउट फॉर डिलीवरी हो गया है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है, वहां पे आप चेक कर नहीं पा रहे हैं, तो सबसे अच्छा और बेस्ट तरीका यही है कि आप लोगों को अपनी जो पोस्ट ऑफिस है वहां पे जाइए और वहां से आप अपना जो आधार कार्ड है उसको रिसीव कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, देखिए सात से आठ दिन में आपका जो आधार कार्ड है पोस्ट ऑफिस पे आ जाता है, लेकिन कभी-कभी रियर केस में आपका पंद्रह से बीस दिन भी लग जाते हैं। तो आपको ये नहीं सोचना है कि मेरे पचास रुपए यहाँ पे बेकार गए, पैसे आपके बिल्कुल भी बेकार नहीं जाएंगे, टाइम लग सकता है। इसके अलावा आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं हो सकती है। तो देखिए इसी तरीके से आप लोगों को अपना जो आधार कार्ड है वो आपको पोस्ट ऑफिस से लेना है। इसके अलावा अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, आपको कुछ पूछना है, कैसी भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है प्रिंट से संबंधित, आप हमसे पूछ सकते हैं। हमसे आपकी जो भी जितनी भी हेल्प होगी हम आपकी हमेशा हेल्प करने की कोशिश करेंगे। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को काफी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।